नमस्कार दोस्तों, OCN Network में आपका स्वागत है, मैं हूँ ओमकार चौलरी, वो कहवत तो आपने सुनी होगी, गए थे हरी भजन को, ओटन लगे का पास, एक और है, चोबे जी, छबे जी बनने गए थे, और दूबे जी बन करके लोटे, राकेश टिकेश ने 18 अगस्त को लखीमपूर खीरी में, जो राजापूर मंडी है, वहाँ पर धर्ना, परदर्शन, आंदोलन, जो चाहे वो कहली जी शुरू किया था, एलान किया था कि 75 घंटे तक चलेगा, और मांगे क्या थी, वही पुरानी, जो वो राग अलापते रहे हैं, सरकार ने वादा खिलापी की है, हम लोगों से सारे मुकदमे वापस नहीं हुए हैं, जो MSP के लिए कमेटी बननी थी, वो भी प्रोपर नहीं है, इसके अलावा, जो केंद्रिय ग्रह राज्य मंत्री हैं, अजय मिस्र टैनी, उनको ग्रफतार नहीं किया गया है, वरखास्त नहीं किया गया है, और भी बहुत सारी मांगे, वो सब एक बाहना बना करके, इन्होंने लखिमपुर खीरी में धरना शुरू किया, कहा के हम 75 घंटे तक यहां बैठेंगे, और आगे के लिए डैस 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 चोड़ करके, इन्होंने एक तरीके से शासन को, प्रशासन को, डराने की, धमकाने की, चेश्टा की, के हमारी मांगे मान ली जाएं, लेकिन ऐसा क्या हुआ, के 75 घंटे पूरे होने से पहले ही, बलके जिस दिन यह खतम करने का एलान नहीं किया था, के 21 तारीक को हम खतम करेंगे, तो 20 तारीक को ही खतम क्यों कर दिया, एक दिन पहले खतम क्यों कर दिया, और वहां से, ये क्यों भाग खड़े हुए, अब वहां का जिला प्रशासन और जो पुलिस प्रशासन है, वो इन लोगों के खिलाब कार्रवाई करने जा रहा है, और यही वो कारण था, के ये 75 घंटे पूरे होने का इंतजार करने से पहले ही, वहां से बोरिया विश्तर समेट करके निकल लिए, पूरा प्रकरण क्या है, इस पर चर्चा करेंगे, लेकिन इन्होंने क्या किया, धरना खतम करने से पहले, जब इनके लोग डियम को ग्यापन देने के लिए पहुँचे, तो वहां इन्होंने ये इच्छा व्यक्त की, के हमारी मुख्यमंत्री योगी अधितनाथ से बात करा दी जाए, और जिला प्रशासन ने, जो वहां मंडला युक्ते हैं, दूसरे लोग हैं, उन्होंने इस से साफ इंकार कर दिया, यानि ना इनकी कोई मांग मानी गई, ना इनकी मुख्यमंत्री योगी अधितनाथ से बात कराई गई, या आप ये भी कह सकते हैं, कि योगी अधितनाथ ने इन से बात करने से इंकार कर दिया, क्योंकि जिला प्रशासन ने इनको जानकरी दी, कि हम सक्षम नहीं हैं, कि आपकी मुख्यमंत्री से बात कराएं, तो इस से ज़्यादा बेज़ती और क्या होगी, ये जिला जेल में बंद तिन जो आपका वो तिकुनिया कांड के आरोपी हैं, जिन्होंने पीट-पीट करके तीन बीजेपी के कारिकरताओं की हत्या कर दी थी, उस गठना के बाद आसीस मिस्टर ने जो थार से चार अंदुलन कारियों को कुचल दिया था और दस गहल हो गए थे, तीन अक्तुबर 2021 को, उसके बाद बीजेपी के भी कुछ वरकर की पीट-पीट करके हत्या की गई थी, उस मामले में कुछ लोग गिरफतार हैं, जेल में बंद हैं, तो ये उन से मिलने के लिए पहुँच गए, जेल प्रशासन ने इन से कहा कि केवल पांच लोग आप जा सकते हैं, मिल सकते हैं, वहां भी इनोंने जिद मारी करनी शुरू कर दी और ये कहा कि हम तो दस लोग मिलने के लिए जाएंगे, उस पर काफी तनातनी की इस्तिती रही, वहां भी धमकी देने लगे कि हम बीस हजार लोगों को यहां बुला लेंगे, जेल पर धरना शुरू कर देंगे, और इस से पहले भी जब ये 18 अगस्त को राजापुर मंडी में पहुंचे और धर्ना शुरू किया तो इनकी जड़ा लेंगवेज देखिए कि ये किस तरीके से उत्तर प्रदेश की योगी आधितनात सरकार को धमकाने की कोशिश कर रहे थे और जिला परशासन को भी धमकाने की कर रहे थे ये कह रहे थे कि यहां पर हमारे शोच वगेरा की सोचालिय की पानी की दूसरी सुविधाओं की व्यवस्ता जिला परशासन ने अभी तक क्यों नहीं की है और कान खोल करके सुन ले यहां एलाईयू के लोग भी होंगे यहां वो भी होंगे और सरकार सुन ले ज वस्तिती क्या थी वस्तिती ये थी कि इन्होंने वहां 75 घंटे धरने देने के लिए एक अनुमती पत्र जिला प्रशासन को दिया था एक आवेदन दिया था अनुमती देने के लिए लेकिन जिला प्रशासन ने कानून व्यवस्था और सुरक्षा व्यवस्था को मद्य नजर इनको अनुमती देने से इंकार कर दिया था तो शराफत तो ये थी कि ये वहां जाते नहीं जब बाद में विवाद बढ़ गया और मीडिया ने इनसे पूछना शुरू कर दिया क्योंकि मीडिया को विवाद में पता लगा कि इनको तो अनुमती ही नहीं है और ये बिना अनुमती के ही हजारों लोग यहां इकठा कर चुके हैं तो इनको हिंदी में समझा दिया गया कि आप यहां से उठ जाएए नहीं तो पुलिस की कारवाई की जाएगी और जब इनको चेतावनी मिल गई और जब इनोंने रुख देख लिया उत्तर प्रदेश की योगी आधितनात सरकार का तो इसके बाद इनोंने एक द बहलाई समझे जो इनोंने अठारे तारीक को जब पानी की व्यवस्ता प्रशासने नहीं की वो क्यों करें जब कोई अनुमती ही नहीं दी तो कानूनन वो इसके लिए बाद दे नहीं था हलाकि कई बार लोग हित में या सुरक्षा व्यवस्ता बनाए रखने के लिए दूसरी तमाम चीजों को ध्यान में रखते हुए ये सब चीजे कर दी जाती है लेकिन इनका रवया देखिए ये किस तरह से शासन प्रशासन को मतलब उसी अंदाज में हड़काने की कोशिश क कर रहे हैं जिस अंदाज में यहां दिल्ली में यह केंद्र सरकार को धंकाने की कोशिश करते रहते थे यहां तो बहुत मेडिया था बलके पूरा लुटियन मेडिया इनके साथ था वो पूरे लिब्रल गुरूप के लोग वोई टुकडे टुकडे गेंग के सारे लोग वामपन थी जितने भी थे कॉंग्रेसी भी थे दूसरे दलो के लोग भी थे और वो चाहते थे के जितना लंबा ये आंदोरण खिचे उतना अच्छा है वो तो 19 नवंबर को 2021 को परधान मंत्री ने राष्ट को संबोधित करते हुए तीनों क्रिशी कानून वापस लेने का ऐलान कर दिया इनकी तीन चार मांगे थी वो भी मांग ली तो धरना खतम हो गया लेकिन जो रवईया इनका वहां था वही रवईया इन्होंने यहां दिखाने की कोशिश की ये भूल कि योगी आधित नाथ ने एक टेलिविजन चैनल से बातचीत करते हुए क्या कहा था उन्होंने कहा था कि वो देश की राजधानी है और यहां अगर ये लखनव आएंगे तो ये परदेश की राजधानी है यहां इनका दूसरे तरीके से स्वागत किया जाएगा तो लखन शक्ति परदर्शन के लिए या अपनी दुकान सजाने के लिए या अपनी ताकत आजमाने के लिए या शासन प्रशासन का रुख क्या होगा अगर हम कोई आंदोलन छेड़ते हैं ये भापने के लिए आप कोई आंदोलन शुरू करते हैं और वो भी बिना वजे तो योगी सरकार क्या इसे बरदास्त करेगी पहले जरा इनका वो वीजुवल सुनिए जो इनों ने 18 अगस्त को धरना शुरू होने के कुछ गंटे के भीतर ही शासन प्रशासन को धमकाने की कोशिश की इसके बाद हम आगे बात करते हैं कि यहां के प्रशासन के लिए वोगा चाते हैं यह गंटे में प्रशासन जवाज देदे उनको कई जिन से कहले कि यहां पढ़ेगी विवस्था सोचांदर को विवस्था करवाद हैं यह जिना कलेक्टेट हर जिने में हैं बैकली 40 औरंटए के द्रूने होंगे मैं प्रशासन लर से लिंगला। एवक्शन में जिन्नाव कर तकड़ में लिजियंस हैं कि अड़ी धीर गोश्था कि बढ़ें धें обяз कितने पानुक्रव फीर जरास करना यहां कितना यहां पर दंदा चलेगा जुना मुठ्याद भागे भी बंद रहेगे सब्सक्राइब के लोग अधिकारी को यहां पर यहां पर मुंच्पा जाए विचाता घंटे यहां पर हमको रह रहा है और नहीं सुविदा भोगे तो सुविदा हम लेना जानते हैं कि सुविदा कैसे रिखती है अपड़ा दिमाग ठीक कर लें परसासन और यहां की सरकाले लब उनके पहने साथ काम करेंगे कि यह प्रणा पाणी विए आहां के कोई शुझा नहीं देनी यह गंटे का समय है यह गंटे बात में जिला मुट्धागरुपे जो लोग यहां नहीं आरे वे जिला मुट्धागरुपे जाएंगे और तीन दिन तक महीं रहेंगे वे सब लोग यह इनका रविया था लेकिन बाद में जब पुलिस के और प्रशासन के आला अधिकारियों ने इनको आईना दिखाया इनको यह समझाया कि आप बिना अनुमती के यहां बैठे हैं इतने लोगों को आपने जुटा लिया है पंजाब से भी अर्याना से भी यहां से भी अपने जिले से भी अपने कारेकरताओं को भी लेकर के पहुंचे पहले दिन उतनी भीड नहीं थी दूसरे दिन और बढ़ ग है कि आप यहां से यह जगह खाली कर दीजिए क्योंकि आप बिना अनुमती के यहां पर बैठे हुए हैं इसके लिए आप जिम्मेदार होंगे योगंदर यादाव भी पहुंचे थे बलबीर राजेवाल दिखाई नहीं दिये लेकिन जो दूसरे इनके नेता थे वो थे मेधा पाटे कर पहुंच गई संदीप पाटे पहुंच गए लेकिन शायद वो चतुर सुजान है योगंदर यादाव तो उसी दिन निकल गए मेधा पाटे कर भी निकल गई इसके लिए ये वहां थे कुछ और पंजाब की लीडर्शिप वहां थी और ये आजमाईश करने की कोशिश कर रहे थे कि योगी सरकार का शासन प्रशासन का रुख क्या रहता है और इन्होंने एक और गलती कर दी ये बड़ बोले तो हैं शेखिक हो रहें बात बे बात कई बार इनको ऐसी बातें कहने की बीमारी है जो सुर्खियां बन जाए और तालियां पीटने लगे लोग इनको सुनकर के के वाह किस-किस को हड़का सकते हैं ये बहुत पावरफुल नेता बन गए है बाई किसानों के तो इन्होंने एक टेलिविजन चैनल से बात करते हुए लखियमपुर के लोगों की नसल पर सवाल खड़े कर दिये और गुंडा कह दिया उनको करीब 30 सेकंड की वो इनकी एक क्लिप थी जो वाइरल हो गई और उसके बाद लखियमपुर खिरी में ही इनके खिलाफ विरोध शुरू हो गया लोगों ने इनसे माफी मांगने के लिए कहा और इनके खिलाफ जब गोलबंदी शुरू हुई तो शासन प्रशासन ने इनको सचेत कर दिया कि अब आप यहां से उठ लीजिए ये बाद मे इनको करीब डेढ़ मिनट का एक सफाई में वीडियो जारी करना पड़ा जिसमें इनुने कहा कि साब मैं तो अजे मिस्र टैनी और उनका जो उनकी जो कमपनी है उनके जो लोग है उनको गुंडा बता रहा था उनकी नसल पर सवाल खड़े कर रहा था तो भी अगर उनकी भ ये वज़े एक सो बीस बी का मामला बनाते हैं, बताते हैं कि साब साजिस में शामिल थे, जो इनके बेटे ने कांड किया, उसमें ये भी शामिल थे, इनको भी बरखास्त किया जाए, इनको भी गरफतार किया जाए, तो उसमें बहुत साफ साफ शब्दों में, जो वहां की S.P. हैं, संजेव सुमन, S.P. हैं, उन्होंने ये साफ तोर पर कहा कि धरना परदर्शन की अनुमती ही नहीं थी, लेकिन फिर भी धरना परदर्शन ये कर रहे थे, ऐसे में इन पर जो भी उचित कारवाई बनती होगी धरने के बाद हम करेंगे, जो कि शांती व्यवस्ता हमारी पहली प्रात्मिक्ता है, इसलिए सुरक्षा से लेकर के अन्य व्यवस्ताइं की जा रही हैं, धरना परदर्शन के बाद हम कारवाई करेंगे, यानि कारवाई की तलवार इनके सिर के उपर लटक गई है, और DM से, महां के कमिशनर से मेडिया ने पूछा कि वह जब अनुमती ही नहीं थी, तो क्यों ये सुरक्षा व्यवस्ता और तमाम दूसरी चीजें आप लोगों ने की, तो उस पर जो है, फिर जिला प्रशासन की तरफ से ये कहा गया, कि इन्हों ने धरने की परदर्शन की अनुमती मांगी थी, लेकिन जिले में शांती व्यवस्ता के मद्यनजर रखते हुए धरने की अनुमती इनको नहीं दी गई थी, और हैरानी की बात ये है, कि बिना अनुमती के जिले में इतना बड़ा धरना इन्होंने वहां जा करके चलाया, इसनी भीड महां जुटा ली, पर शास शासन ने इन पर दवाव बनाया, आप खतम करिये, नहीं तो हम कारवाई करेंगे, पुलिस कारवाई की चेतावनी दी गई, और उसी का नतीजा है कि ये लोग वहां से फिर दुम दवा करके भागे हैं, एक दिन पहले ही इनोंने धरना खतम करने का एलान कर दिया, इनसे प कहा कि हम धरना खतम कर रहे हैं, आंदोलन खतम नहीं कर रहे हैं, मतलब जो लेंग्वेज उन्होंने दिल्ली में की थी, और 6 सितंबर को हम दिल्ली में बैठक बुला रहे हैं, वहां पर जो है, आगे की रणनीतित तैयार करेंगे, और यहां तो हम आंदोलन के बीज बो करक लेकिन लखीमपूर खिरी में इनों ने जो ये धरना परदर्सन भाषन बाजी की ये एक्च्छल में आज माने की कोशिश कर रहे थे, देख रहे थे कि आगे को हम कोई धरना परदर्सन अंदोलन कर भी सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, शासन पर शासन उसकी अनुमती देगा या इनको संकेत और संदेश योगी सरकार ने दे दिये, अभी के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं, तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें, अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्रा कर लें, और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें, ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नौटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कर.